क्या गर्मियों में थर्मोस्टेट वाल को निकाल देना चाहिए और क्या थर्मोस्टेट वाल निकालने से आपकी गाड़ी का इंजन ठंडा चलता है थर्मोस्टेट वाल निकालने के क्या फाइदे हैं क्या नुकसान है और किन गाडियों में आप थर्मोस्टेट वाल निकाल सकते हैं और किन गाडियों में आपको ये निकालने की नहीं सोचना चाहिए तो आपके इन सब सवालों के जवाब आज किस वीडियो में मिलने वाले हैं तो स्वागत है आपका मेरे चैनल में जिसका नाम है इंजिनियर खोपडी तो कुछ सैकिंड में पहले आपको यही बता देना चाहता हूँ कि थर्मोस्टेट वाल होती क्या है क्या काम करती है थर्मोस्टेट वाल आपके कुलेंट वाले सिस्टम में होती है यह एक तरह का गेट कह सकते हैं इस गेट का काम यह रहता है कि जब तक कि आपका इंजिन गर्म नहीं होता आपके कुलेंट का तापमान 80-90 डिग्री तापमान नहीं जाता है तब तक तो ये गेट बंद रहता है और कुलेंट या पानी को रेडियेटर की तरफ नहीं बेजता है लेकिन जैसा ही आपका तापमान 90-85 नहीं पहुंचता है तो फिर ये कुलेंट को बेजता है आज किस वीडियो में आगई यह भी बताओंगा कि कैसे आप Thermostate वाल को निकाल सकते हैं लेकिन उससे पहले आप ये जानने कि थर्मostate वाल निकालने के क्या फायदे हैं और क्या नुकसान हैं और उसी के आथार पे आप निर्ने लीजे कि क्या आपको Thermostate वाल निकालना भी की कि नहीं निकालना चाहिए तो सबसे पहले बात करते हैं फाइदे की thermostat wall निकालने के क्या फाइदे हैं तो दीखे thermostat wall निकालने से क्या होता है pipeline में जो आपका coolant या पानी होता है वो बिना रुकावट के और लगातार flow करता है जैसे ही आपका engine start होता है शुरू होता है ऐसे ही आपका coolant या पानी है वो आपके radiator से होके लगाता है और घूमता रहता है ठंडा होने लगता है radiator में और पूरे इंजन में ऐसे घूमने लगता है जबकि अगर इंजन में thermostat wall लगी है तो वो जब तक की कूलेंट या पानी का तापमा 90 डिग्री नहीं होगा तब तक वो वहीं पर रहेगा उसके बाद ही वो radiator में फिर वहां से गूमना शुरू करेगा तो इससे क्या होगा अगर आप thermostat wall निकाल देंगे तो आपका जो पूरी capacity है मान लेज़े कि 5 लिटर पूरा system की capacity है कूलेंट की तो उस 5 लिटर को गरम होने में पहले की आप एकसा काफी ज़्यादा time लगेगा मतलब जब आप बिलकुल सीधा सा है कि अगर आप thermostat wall निकाल देंगे तो आपका engine गर्मियों में थंडा run करेगा ये main point है ये इसका main फादा है अब दूसरा फादा इसका ये रहता है कि कई बर क्या होता है कि thermostat wall बंद वाली position में जाम हो जाती है जिससे क्या है वो कुलेंट आगे circulating नहीं हो पा तो वहीं पे बस वो रहता है तो इससे क्या है engine के overheat होने के chance बढ़ जाता है कई बर sensor वाला अगर है तो engine वो automatic बंद भी हो जाता है रस्ते में तो अगर आप thermostat wall को निकाल देते हैं तो इस तरह से thermostat wall के stuck होने से engine over heat होने वाला जो risk है वो भी आपका कम हो जाता है तो ये सब तो thermostat wall निकालने के फायदे हो गए अब thermostat wall निकालने के क्या नुकसान है ये जानने से पहले आपको ये जानना जरूरी है कि कोई भी engine हो चाहे उसके लिए company एक तापमान की limit सैट करते है operating तापमान की बे तापमान इससे नीचे भी नहीं होना चाहिए और उससे उपर भी नहीं होना चाहिए उसके बीच में तापमान रहना चाहिए तो इंजन के लिए तो नुकसान के अगर मैं बात करूँ थर्मस्टेट वाल निकालने के तो सबसे बड़ा नुकसान इसका ही होता है कि अगर आप thermostat वाल निकाल लेते हैं तो यह जो minimum तापमान है 50-60 degree मान लीजिए इस तक पहुंचने में जितनी देर वे आपका engine ज्यादा run करेगा उतना ही आपके engine के लिए वो सही नहीं है इसका effect आपको एक-दो दिन में नहीं देखेगा आपको लगेगा कि कोई इसका नुक्सान नहीं हो रहा है लेकि लंबे समय के लिए यह आपके engine की life को खा जाएगा जहां वह engine आपका बीस साल चलना था वह दस साल पांच साल में खराब हो जाएगा अगर इस तरह की effect बहुत ही बुरा आता है इसका दूसरा नुक्सान यह रहता है कि आजकल sensor वाली जादे तर गाड़ी आ रही है ECM है हर एक चीज को sensor से control किया जा रहा है तो कुलेंट को भी sense करता रहता है sensor लगाता है और ECM को बताता रहता है कि कुलेंट का तरह को तापमान minimum तापमान नहीं आता है तब तक आपके गाड़ी के इंजक्टर ज्यादा फ्यूल देते रहेंगे ज्यादा डीजल या पैट्रोल इस्प्रे करते रहेंगे cylinder के अंदर इससे क्या होगा इस से देखी रिच मिक्चर बनेगा ज्यादा फ्यूल स्प्रे करने से और रिच मिक्चर क्या क्या नुक्सान करेगा सबसे पहले तो नुक्सान यह है कि ज्यादा आपका गाड़ी का ज्यादा फ्यूल खर्चो का ज्यादा डिजल या पैट्रोल लगेगा मतलब आपकी गाड़ी का माइलेज गिर जाएगा पहला नुक्सान ही होगा दूसरा नुक्सान क्या होगा रिच मिक्चर होने से तापमान ज्यादा होगा अंदर का तो आपके स्पार्क प्लक जल्दी जल्दी सोट हो जो कि आपके गाड़े की ओर्रोल परफॉर्मेंस को खराब करेगा चोथा नुक्सान क्या होगा इसका जब यह रिच मिक्चर से जो धुवा निकलेगा काला धुवा जब वह आपके एक्जोस्ट वाले सिस्टम में जाएगा तो वहाँ पे जो डीपीएफ लगा है या जो क कन्फ्यूज हो गए एक तरफ तो आपने फाइदे बताजे कि थर्मेस्टेट वाल निकालने से इंजन ठंडा चलता है दूसरे तरफ आपने इतने सारे नुकसान गिनादे करे तो क्या करे करना क्या चाहिए हमें तो देखिए निसकर सुन लीजे कंक्लूजन यह है कि अगर दूसरी तरफ मालेजे कि आपके पास कोई यलो नंबर प्लेट वाली पुरानी गाड़ी है या कोई ट्रेक्टर है जिसमें किस तरह की सेंसर वगएरा एसेम नहीं होते हैं सेंसर से कुलेंट का तापमान नहीं ट्रेक किया जाता है तो उन सब गाड़ियों में आप मई जू का महीना निकल जाए नॉर्मल वाला मोचम आ जाए तब आपको उसको लगा भी लेना है पता चला दिसंबर में भी आप ऐसे ही बिना थर्मो bulb चे चला रहे है तब फिर आपके गाड़ी में दिखकत आसकती है तो आप जानते हैं से कैसे हैं पर या फिरन कोल्क है ये एक कू तो यह है आपकी कुलेंट को आप रोग सकते हैं थोड़ा बहुत गिरेगा तो गिरने दो तो यह है आपकी थर्मोश्केट वाल इसको आप ऐसे खीचेंगे तो यह आपके हाथ में आ जाएगी ऐसे इसको ऐसे ही मैं लगा देता हूँ थोड़ा बहुत कुलेंट किरता है तो गिरने दो उसकी फिकर नहीं है आपको बाद में उसमें टोप उप कर लेना ऐसे बैठा दे है कि कैसे आप इसको निकाल सकते हैं तो अगर आपको आज किया मेरी वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी है जानकरी बरी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें कोई भी आपको कमेंट है वो कमेंट सेक्शन में आकर आप बता सकते हैं मेरे साथ आप बने रहे इसके आपका बहुत बहुत धन्यवाद